Hello class ninth students, number system के NCERT के फर्स्ट एक्सरसाइज का सेकंड क्वेश्चन है, find six rational numbers between three and four. हमें थ्री और फोर के बीच में छः रैशनल नंबर ढूंढने हैं, तो कैसे ढूंढेंगे बताइए। तो देखिएगा, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ फ़िलहाल थ्री और यहाँ पे मैं दूर लिख रहा हूँ फोर। ओके, अब थ्री और फोर के बीच में हमें सिक्स रैशनल नंबर खोजने हैं। तो पता है, काम करिए ना, इस थ्री में, इस थ्री में आप ऊपर और नीचे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ऊपर भी हंड्रेड और नीचे भी हंड्रेड रहना चाहिए, ठीक है। और इस फोर में भी ऊपर भी हंड्रेड और नीचे भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो जब थ्री को हंड्रेड में मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री हंड्रेड आ जाएगा, और नीचे देख लीजिए, नीचे हंड्रेड है तो नीचे हंड्रेड आएगा, नीचे क्या आ जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा। अब अगर ऐसा मिल गया है तो ये दोनों जीरो, ये दोनों जीरो काट मत दीजिएगा, ठीक है। उसी प्रकार इस फोर को जब हंड्रेड में मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर हंड्रेड हो जाएगा और नीचे वाला जो हंड्रेड है वो नीचे ही रहेगा, ठीक है। ये तो समझ में आ रहा होगा, ये फोर हंड्रेड में मल्टीप्लाई होगा तो फोर हंड्रेड, नीचे वाला हंड्रेड एज इट इज़ रहेगा। अब थ्री हंड्रेड से फोर हंड्रेड के बीच में कोई भी छः नंबर लिख दीजिए। जैसे मैं लिख रहा हूँ three hundred one, three hundred two, three hundred three, three hundred four, three hundred five, ठीक है, और थ्री हंड्रेड सिक्स, और इन सब के नीचे हंड्रेड हंड्रेड लिख दीजिए, ठीक है। इन सब के नीचे क्या करिए, हंड्रेड हंड्रेड ऐसे लिख दीजिए, ठीक। आपको क्या मेरी बात समझ में आई कैसे करना है? मैंने क्या किया है, इस थ्री में हंड्रेड से मल्टीप्लाई और हंड्रेड से डिवाइड, इस फोर में भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई और हंड्रेड से डिवाइड, तो हमें मिला है three hundred by hundred, four hundred by hundred. अब थ्री हंड्रेड से लेकर फोर हंड्रेड के बीच में कोई भी छः नंबर लिख दीजिए, तो आपकी मर्जी है, आप कोई से भी छः नंबर लिख सकते हैं। मैंने लिखा है three hundred one, three hundred two, three hundred three, three hundred four, three hundred five, three hundred six, और सबके नीचे हंड्रेड लिख दिया, ठीक है, जिससे हमारा काम आसान हो गया। तो ये वो छः रैशनल नंबर हैं जो कि थ्री और फोर के बीच में है, ठीक है। आप देख सकते हैं ये छः के छः क्या है, रैशनल नंबर है, क्योंकि ये पी बाई क्यू के फॉर्म में है। जो भी नंबर पी बाई क्यू के फॉर्म में होते हैं वो रैशनल होते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो वीडियो लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, और अगर आपको इस एक्सरसाइज का पूरा सोल्यूशन चाहिए तो वो भी मेरे चैनल पे मिल जाएगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले क्वेश्चन में, तब तक के लिए गुड बाय।